शहर की सुरक्षा व्यवस्था पर दिन ब दिन गहन लगता जा रहा है। नागरिकों को अब अपने माल के साथ अपने जान का भी जोखिम उठाना पड़ रहा है। सोमवार की शाम साढ़े पाँच और छः बजे के आसपास सिटी कोतवाली पुलिस स्टेशन हद अंतर्गत दो अप्रिय घटनाएं घटित हुई, जिसमें दिन दहाड़े सरेआम बीच चौराहे पर ही दो उम्रदराज व्यक्तियों को नकद राशि के साथ में लूटकर अज्ञात लुटेरे फरार हो गए। पहली घटना डेपो रोड स्थित उस्मानिया मस्जिद के सामने घटित हुई। यह घटना को अंजाम देने वाले दो युवक बाइक पर सवार होकर आए और श्यामराव कुरवाड़े उम्र 60 वर्ष निवासी हिवरखेड़, जो Amravati से अपने गांव की ओर प्रस्थान करने हेतु निकले थे कि तभी इन अज्ञात लुटेरों ने उनके पास से एक लाख रुपए की नकद राशि छीन ली और वो वहां से रफूचक्कर हो गए। दूसरी घटना तो बड़ी ही चौंका देने वाली घटित हुई। शाम साढ़े पाँच बजे के आसपास मालवीय चौक स्थित जस्तम चौक के पास एसके टायर के समीप ही तीन अज्ञात युवक मोटरसाइकिल पर सवार होकर आए और उन्होंने रास्ते से जा रहे राजेंद्र नत्थूजी भेरडे उम्र 50 वर्ष पर चाकू से हमला कर दिया और जब तक वो कुछ समझ पाते उनके पास से नकद राशि पचास हजार रुपये लूट कर घटना स्थल से बाइक से फरार हो गए। ये घटना सामने के ही निवास स्थान पर लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। ये दिल दहलाने वाली घटनाओं के चलते शहर की सुरक्षा व्यवस्था पर मानो गहन सा लगता नजर आ रहा है। नागरिकों को अब अपने जान व माल के साथ दोनों ही की सुरक्षा करने पर विचाराधीन होना पड़ रहा है। उम्रदराज व्यक्तियों के साथ में ये अप्रिय घटना घटने के चलते अब शहर में जनता में ऐसी चर्चा शुरू है कि आखिर पुलिस प्रशासन क्या कर रही है। दिन दहाड़े ये अज्ञात लुटेरे घटनाओं को अंजाम देकर फरार हो रहे हैं। आखिर इस शहर का क्या होगा, इस शहर की सुरक्षा व्यवस्था का क्या होगा, ऐसी चर्चा जनता में शुरू है। पुलिस इन अज्ञात हमलावरों की तलाश में जुटी है। यह अज्ञात हमलावर घटनाओं को अंजाम देकर फरार हो चुके हैं। जैसे ही इस संदर्भ में अधिक जानकारी मिलती है, Vidarbha NEWS द्वारा सबसे पहले आप तक पहुंचाई जाएंगी।